Hello viewers, Unboxing India में आप सबका स्वागत है और मैं हूं इमरान। आज मेरे पास यहाँ पे दो डिवाइस है, एक है Redmi 8A और साथ ही साथ Vivo Y91i। तो इन दोनों फ़ोन्स को इस वीडियो में करेंगे Unboxing और साथ ही साथ करेंगे इन दोनों फ़ोन्स का comparison. कैमरा टेस्ट भी देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे देख सकते हो Redmi 8A और साथ ही साथ Vivo Y91i। इसमें लिखा हुआ है बिगर बैटरी और साथ ही साथ मोर फन Vivo Y91i। साथ ही साथ थर्टी टू जी बी यानी थर्टी टू जी बी रोम रहेगा। वीवो I P L sponsor करता है वीवो। और पीछे मेंशन किया गया इस फोन के कुछ हाईलाइटिंग पॉइंट्स, जैसे कि इसमें आपको फुल व्यू डिस्प्ले देखने को मिल जाएगा, एक बिग बैटरी और 13 मेगापिक्सल का एक रियर कैमरा। बाकी देख सकते हो फ्यूजन ब्लैक कलर में मेरे पास है, two G B RAM, thirty two G B ROM है। और इस फोन का जो प्राइस है वो है 6999, लेकिन रिटेलर स्टोर में आपको मिल जाएगा 6500 में। यहाँ पे देख सकते हो Redmi 8A जिसमें आपको two G B RAM and thirty two G B ROM देखने को मिल जाता है। पाँच हज़ार एम एच का battery, Qualcomm Snapdragon octa core processor लगा हुआ है इस फोन में। यहाँ पे Qualcomm Snapdragon 439 का ऑक्टा कोर प्रोसेसर लगा हुआ है। पाँच हज़ार मिली एम्पेयर का एक big battery, eighteen watt fast charging support करता है। साथ ही साथ 12 मेगापिक्सल का एक ए आई कैमरा देखने को मिल जाएगा, कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 का प्रोटेक्शन। तो इन दोनों फोन्स को फिलहाल करते हैं Unboxing. और जैसे ही इन दोनों फ़ोन्स को यहाँ पे करते हैं Unboxing, कुछ इस तरह से हमें ऊपर सेक्शन मिल जाता है। इन दोनों फ़ोन्स का सेक्शन को निकालते हैं, देखते हैं क्या कंटेंट्स हमें मिल जाता है सेक्शन में। Vivo Y91i में आपको केस कवर और डॉक्यूमेंटेशन मिल जाता है, लेकिन Redmi में कुछ भी नहीं है, सिर्फ सिम इजेक्टर टूल। बाकी कंटेंट्स को लेके बात करूँ तो इस प्रकार से हमें फ़ोन देखने को मिल जाता है, कुछ इस तरह से प्रोटेक्शन के साथ में आता है। सनसेट रेड कलर में है Redmi 8A और फ्यूजन ब्लैक कलर में है Vivo Y91i। और बाकी कंटेंट्स यहाँ पे देखते हैं, ये रहा एक एडोप्टर और साथ ही साथ टाइप सी केबल इसमें आपको देखने को मिलेगा Redmi 8A में। Vivo Y91i की कंटेंट्स की बात करें तो यहाँ पे हमें 5 बोल्ट एंड 2 एम्पेयर का एक एडोप्टर और साथ ही साथ माइक्रो USB cable मिलता है। और दोनों ही फोन्स का यहाँ पे जो एडोप्टर एंड चार्जर है वो यहाँ पे हमें देखने को मिल जाता है 10 वोट चार्जिंग सपोर्ट, लेकिन 18 वोट फास्ट चार्जिंग सपोर्ट करता है Redmi 8A। तो कुछ इस तरह से लुक्स एंड डिज़ाइन के साथ दोनों ही फ़ोन्स आता है। और पीछे का बॉडी जो है पॉलीकार्बोनेट से बना हुआ है दोनों ही फ़ोन्स का। वैसे में दोनों ही फ़ोन्स का प्लास्टिक का है। और पीछे का जो यहाँ पे लुक्स है वो मुझे ज़्यादा शानदार लग रहा है Vivo Y91i का, क्योंकि इसमें ग्लॉसी टाइप डिज़ाइन मिलता है। Redmi 8A का लुक्स एंड डिज़ाइन देख सकते हो कुछ इस तरह से आता है। ऊपर एक रियर कैमरा है और यहाँ पे एलईडी फ्लैश और Redmi का ब्रांडिंग और सनसेट रेड कलर में काफ़ी ज़्यादा आकर्षक फ़ोन को बनाता है। और नीचे इस फ़ोन का देखा जाए तो यहाँ पे स्पीकर ग्रिल और बीच में टाइप सी का हमें यहाँ पे पोर्ट मिल जाता है, एक primary mic, secondary mic, 3.5 mm audio jack right side में यहाँ पे प्रोवाइड कर दिया गया है।
तो इस फ़ोन का जो looks design and physical overview है वो एवरेज सा रहने वाला है। और यहाँ पे देख सकते हो थोड़ा सा कर्व डिज़ाइन के साथ में आता है। और ये रहा आपको power button and volume rocker इस साइड में, राइट साइड में आपको देखने को मिलेगा। और बाकी इस फ़ोन का build quality, design and looks कैसा लगा नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइए Redmi 8A के बारे में। और बाकी यहाँ पे हम देखते हैं Vivo Y91i को, तो कुछ इस तरह से लुक्स एंड डिज़ाइन भी यहाँ पे हमें देखने को मिल जाता है। पीछे के यहाँ पे पॉलीकार्बोनेट का बॉडी है और बीच में यहाँ पे दिया गया है वीवो का ब्रांडिंग। ऊपर एक सिंगल रियर कैमरा मिलता है, एलईडी फ्लैश और ब्लैक एंड ब्लू का कॉम्बिनेशन यहाँ पे देखने को मिल जाता है। पीछे का बॉडी में ग्लॉसी टाइप डिज़ाइन है। निचले हिस्से में देखा जाए तो यहाँ पे स्पीकर ग्रिल वगैरह मिल जाता है। और ये रहा सिम ट्रे, दो nano SIM and micro SD card भी सपोर्ट करता है अप टू 256 GB तक। और ये रहा power button and volume rocker. तो इस फ़ोन का जो लुक्स डिज़ाइन है वो मुझे काफ़ी अच्छा लगा अगर कंपेयर करें यहाँ पे Redmi 8A से। इन दोनों फ़ोन्स का looks design, build quality and design के मामले में कौन सा फ़ोन आपको बेहतर लगा नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइए। वैसे मैं बात करें इन दोनों फ़ोन्स के यहाँ पे डिस्प्ले को लेके, Redmi 8A और साथ ही साथ Vivo Y91i जो है दोनों ही फ़ोन्स में आपको 6.22 इंचेस का यहाँ पे डिस्प्ले देखने को मिल जाता है HD plus resolution के साथ में, और क्वालिटी भी सेम रहने वाला है, कुछ खास डिफरेंसेस नहीं है। वैसे में इसमें आपको जो Redmi 8A है उसमें आपको कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 का प्रोटेक्शन देखने को मिल जाता है। तो मेरे ख्याल से जो आपको यहाँ पे डिस्प्ले क्वालिटी बेटर मिलेगा। वैसे में रेजोल्यूशन सेम है लेकिन थोड़ा सा यहाँ पे प्रोटेक्ट के लिए कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 बेटर रहेगा। तो इस मामले में Redmi 8A का थोड़ा सा डिस्प्ले मैं अच्छा कहूँगा। वैसे मैं दोनों ही फ़ोन्स का यहाँ पे जो आपको फिंगरप्रिंट है वो देखने को बिल्कुल भी नहीं मिलेगा, लेकिन फेस अनलॉक का डेफिनेटली ऑप्शन है। अदर फीचर्स की बात करूँ तो यहाँ पे अबाउट सेक्शन पे चलते हैं दोनों ही फ़ोन्स का, और यहाँ पे जैसे ही इन दोनों फ़ोन्स का अबाउट सेक्शन पे चलते हैं, यहाँ पे Vivo Y91i का अबाउट सेक्शन पे मेंशन किया गया है एंड्रॉइड वर्जन 8.1.0 और साथ ही साथ यहाँ पे 2 गीगाहर्ट्ज़ का ऑक्टा कोर प्रोसेसर लगा हुआ है, टू जी बी रैम है, थर्टी टू जी बी रोम है और बाकी इसमें आपको फन टच ओ एस 4.5 देखने को मिल जाता है। और Redmi 8A का जैसे ही इसमें आपको अबाउट सेक्शन पे चलेंगे तो यहाँ पे देख लेते हैं कहाँ है अबाउट सेक्शन, और यहाँ पे देख सकते हो आपको यहाँ पे जो आपको रैम दिया गया है वो टू जी बी रैम है और साथ ही साथ ऑक्टा कोर प्रोसेसर लगा हुआ है टू गीगाहर्ट्ज़ का। इसमें आपको एंड्रॉयड 9 देखने को मिलेगा जो कि आपको Y91i में 8.1.0 देखने को मिल जाता है। MIUI version भी लेटेस्ट है 10.3.3। तो यहाँ पे आपको जो रैम मिलता है सेम मिलता है two G B RAM and thirty two G B ROM six thousand five hundred में। बाकी इन दोनों फ़ोन्स में जो चिपसेट लगा हुआ है क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 439 का चिपसेट लगा हुआ है Redmi 8A में, और साथ ही साथ Y91i में आपको मिलेगा MediaTek Helio P22। तो दोनों ही फ़ोन्स का यहाँ पे चिपसेट जो है सेम है, सेम परफॉर्मेंस आपको देखने को मिलेगा, कोई खास डिफरेंसेस नहीं है। एवरेज से यहाँ पे परफॉर्मेंस दोनों ही फ़ोन्स में आपको देखने को मिलेगा। वैसे मैं इन दोनों फ़ोन्स के कैमरा फीचर्स को लेके बात करूँ, Redmi 8A का जो रियर कैमरा है वो 12 मेगापिक्सल का और यहाँ पे क्वालिटी देख सकते हो अच्छा है। यहाँ पे कैमरास के मामले में डेफिनेटली इतना कुछ खास ज़्यादा अच्छा नहीं है, लेकिन एवरेज से रहेगा। अगर इस प्राइस रेंज के हिसाब से जो भी यहाँ पे कैमरा दिया गया है डेफिनेटली यहाँ पे जस्टिस किया गया है। वैसे में जो फ्रंट कैमरा आपको मिलता है Redmi 8A में वो आपको मिलेगा 8 मेगापिक्सल और साथ ही साथ इसमें AI ब्यूटिफिकेशन मोड के साथ आप फोटोज़ क्लिक कर सकते हो। और ये रहा 8 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा। तो इस फ़ोन का जो कैमरा है वो एवरेज सा रहेगा, लेकिन प्राइस के हिसाब से सही काम किया गया है कैमरास के मामले में। Vivo Y91i को लेके बात करूँ तो इस फ़ोन का जो रियर कैमरा है वो आपको मिलेगा 13 मेगापिक्सल। थोड़ा सा नेचुरल एंड सेचुरेटेड फोटो यहाँ पे हमें नज़र आता है। बाकी इसमें जो आपको सेल्फी मिलेगा वो 5 मेगापिक्सल का मिलेगा, लेकिन डिटेल अच्छा खासा देखने को मिल जाता है। यहाँ पे देख सकते हो Redmi 8A के कंपैरिजन में जो यहाँ पे कैमरा फीचर्स अच्छा मिलेगा वो आपको Vivo Y91i में मिलेगा। लेकिन एक बात यहाँ पे बता दूँ, Redmi 8A में आपको पोर्ट्रेट ऑप्शन मिलेगा, लेकिन Vivo Y91i में बिल्कुल भी नहीं मिलेगा। वैसे मैं अगर बात करूं इन दोनों फ़ोन्स का बैटरी को लेके, जो आपको यहाँ पे Redmi 8A है उसमें आपको 5000 मिली एम्पियर का बैटरी लगाया गया है और आप 18 वोट फास्ट चार्जर से इस फ़ोन को तेज़ी तरीके से चार्ज कर सकते हो। Vivo Y91i में आपको 4030 मिली एम्पियर का बैटरी मिलता है, लेकिन इसमें आपको फास्ट चार्जिंग सपोर्ट देखने को नहीं मिलता। तो थोड़ा सा यहाँ पे मुझे अच्छा लगा बैटरी के मामले में Redmi 8A। तो इन दोनों फ़ोन्स के comparison में जो मुझे बेटर फ़ोन लगा वो है Redmi 8A। आपको कौन सा फ़ोन बेटर लगा नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइए। आज के वीडियो के लिए बस इतना ही guys, bye bye, take care and जय हिंद।